गाइज लास्ट की दो वीडियो में मैंने बताया था कि ESP32 और ESP8266 board को हम लोग अपने एंड्रॉयड फ़ोन से आ, कैसे प्रोग्राम कर सकते हैं with the help of Arduino Droid Android application.
तो गाइस इस वीडियो को बनाने का मेरा मेन मकसद ये था।
क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं होते हैं, इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाया। अब बहुत सारे लोगों को दिक्कतें आ रही हैं, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही हैं इस बोर्ड को अपलोड करने में, यानी प्रोग्राम करने में, बहुत सारे लोगों को कंपाइलेशन में आ रही है और भी बहुत सारी दिक्कतें आ रही हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी सारे प्रॉब्लम के ऊपर डिस्कस करेंगे और ट्रबल शूट करेंगे, देखेंगे कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, इसका क्या सॉल्यूशन है, क्या सॉल्यूशन नहीं है। तो चलिए गाइस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले जो लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, compilation for E S P eight two six six is not supported. अब ये क्या होता है? अब जैसे कि हम लोग प्रोग्राम लिख प्रोग्राम हम लोग अपने स्क्रीन पर कॉपी कर लिया Arduino droid में। अब जब भी हम लोग उसको कंपाइल करने के लिए जाते हैं तो क्या होता है कि नीचे में एक बॉटम स्क्रीन के बॉटम में पॉपअप आता है, compilation for E S P eight two six six is not supported on your phone, thirty two sixty four bit required. तो इसमें क्या होता है कि अगर इसका सॉल्यूशन मैं आप लोगों को बताऊं तो ये बीच में जब E S P eight two six six आया, ESP32 का जब अपडेट आया तो उसके बाद फिर सपोर्ट नहीं कर रहा था, लेकिन दो से तीन दिन या दस से बारह दिन के बाद, दस से बारह दिन के बाद ये अपडेट को देने के बाद फिक्स कर दिया गया। E S P thirty eight two six six sorry E S P eight two six six जो बोर्ड है अब फिर से सपोर्ट करने लगा है कंपाइलेशन थर्टी टू बिट प्रोसेसर में भी। तो गाइज़ इसका सॉल्यूशन ये है कि आप लोग अपने फ़ोन में जाएं, प्ले स्टोर में जाकर अपडेट कर लें ये वाले एप्लीकेशन को, Arduino droid को। आपको जो भी प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है ये सॉल्व हो जाएगा। अब नेक्स्ट हम हम प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं, compilation for E S P thirty two is not supported. अब बहुत सारे लोग तो अपडेट कर चुके होंगे, अपडेट के बाद भी ये लिख रहा है E S P thirty two is not supported. तो ये क्या होता है? अब बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, थर्टी टू बिट प्रोसेसर है, किसी का सिक्सटी फोर बिट है। तो इसमें क्या हो रहा है कि इसका तो कोई अभी तक सॉल्यूशन मिल नहीं पाया गाइस, क्योंकि अभी ये जो एप्लीकेशन है कंपाइलेशन E S P thirty two के लिए सिक्सटी फोर बिट के लिए ही है। हम लोग उम्मीद करते हैं कि डेवलपर जो भी इस एप्लीकेशन को डेवलप कर रहे हैं वो इसके लिए थर्टी टू बिट कंपाइलेशन के लिए भी ऑप्टिमाइज़ कर लेंगे। तो इसको हम लोग फ्यूचर के लिए वेट कर सकते हैं। तो इसका तो कोई सॉल्यूशन नहीं है, हम लोग सिर्फ वेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं सिक्सटी फोर बिट। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही है कि सिक्सटी फोर बिट क्या होता है, मतलब कि सिक्सटी फोर बिट कहाँ से लाएँ हम। तो ये गाइस बेसिकली होता है क्या है कि आपके फ़ोन में जो प्रोसेसर होता है लगा होता है, जो कि आपके फ़ोन में सारे टास्क को करता है, वो थर्टी टू बिट और सिक्सटी फोर बिट अभी हम लोगों को मार्केट में देखने को मिल रहा है। अभी लेटेस्ट जो भी फ़ोन आ रहे हैं तो ये मेजोरिटी ऑफ 99.9% तो सिक्सटी फोर बिट प्रोसेसर ही होते हैं।
तो अभी आप लोग अगर 10 से बारह हज़ार से ऊपर के जितने भी फ़ोन हैं सब में 64 बिट मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि उसमें 64 बिट प्रोसेसर आते हैं, तो उसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन वैसे भी लोग हैं जो काफ़ी पुराना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, 2016 का, 2017 वाला। जैसे कि मेरे पास ही एक और फ़ोन है सैमसंग गैलेक्सी ए सेवन दो हज़ार सोलह मॉडल। तो इसमें जो कंपनी क्लेम करती है कि 64 बिट प्रोसेसर है, लेकिन 64 बिट प्रोसेसर तो है लेकिन फिर भी सपोर्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि मेरा फ़ोन पुराना, शायद इंटरनल कुछ प्रॉब्लम हो, तो इस वजह से मेरा फ़ोन सपोर्ट नहीं कर रहा 64 बिट होने के बावजूद। तो गाइज़ आप लोग के पास कोई पुराना फ़ोन है 64 बिट या 32 बिट, तो आप लोग सिर्फ वेट कर सकते हैं। तो गाइज़ इसका सॉल्यूशन सिंपल सा ये है कि अगर आप लोग के पास घर में दूसरा कोई और फ़ोन है 64 बिट, तो आप लोग उससे भी प्रोग्राम कर सकते हैं, या नहीं तो अगर किसी के पास घर में एक ही फ़ोन है वो भी सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो आप लोग अपने फ्रेंड से भी लेकर अपने बोर्ड को अपने बोर्ड को प्रोग्राम कर सकते हैं।
तो गाइज़ अब हम लोग अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं।
तो गाइस जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरे पास ये दो बोर्ड हैं, जो कि जिनमें से एक है ESP32 और दूसरा बोर्ड है ESP8266। ये दोनों ही बोर्ड हम लोग मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि इसको कैसे प्रोग्राम करते हैं। तो गाइस अब फिज़िकल प्रॉब्लम के बारे में बात करें हम लोग, तो सबसे पहला प्रॉब्लम है कि इसमें हम लोगों को प्रॉब्लम आता है यूएसबी केबल से। अगर हम लोगों को अपलोडिंग में एरर मिल रहा है तो आप लोग सीधे से आप लोग सबसे पहले यूएसबी केबल को आप लोग चेंज करके देख सकते हैं, या आप लोग फिज़िकली भी आप देख सकते हैं कहीं से कटा वटा हुआ तो नहीं है। अगर कटा हुआ होगा तो फिर आपको अपलोडिंग में दिक्कत देगा। ये तो हो गया फर्स्ट प्रॉब्लम, जो कि हम लोगों को अपलोडिंग में प्रॉब्लम आता है। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब गाइस देखिए दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है कि हम लोगों ने देखा कि वायर से भी प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन कभी-कभी इन केस क्या होता है कि हमारा जो चार्जिंग वाला जैक है ये भी ख़राब होता है, ये अंदर से या टूट जाता है या फिर लूज़ हो जाता है। इसके वजह से भी हम लोगों को प्रोग्रामिंग में प्रॉब्लम आ सकता है, यानी कि कोड अपलोड करने में हम लोगों को प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये हो गया फिज़िकल का दूसरा प्रॉब्लम। अब गाइज़ मेरे पास जो अगला कमेंट आया है, बहुत सारे लोगों को दिक्कत ये हो रहा है कि उन्हें उन्हें बोर्ड पता नहीं चल पा रहा है कि कौन से उनके पास कौन सा वाला बोर्ड है। तो मैं सिंपली सा आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि मैंने ये लोकल मार्केट से परचेज़ किया, तो इसमें कोई भी बोर्ड नाम नहीं दिया हुआ है, तो इसको मैंने इंटरनेट से सर्च किया। तो अगर इसके लिए आप लोगों को अगर इस टाइप का आप लोग देख लो यहाँ से, सबसे पहले मैं बात करता हूँ ESP32 board का। तो ये जो बोर्ड है ये आपको आर्डिनो में जो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन, तो इस ऑप्शन को आप लोग ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ मार्केट में यही आप लोगों को बोर्ड अवेलेबल है ESP32 वाला। मैं फिर से दोहराना चाहूँगा, ESP32 board आप लोगों को ये वाला अवेलेबल है जो जिसका नाम है डेव किट।
अब हम लोग नेक्स्ट हम लोग चलते हैं E S P thirty two sorry E S P eight two six six. अब इसमें क्या होता है, इसमें E S P eight two six six में दो बोर्ड आते हैं, एक वर्जन ज़ीरो पॉइंट नाइन और एक दूसरा वाला वर्जन है वर्जन वन पॉइंट ज़ीरो। तो आप लोग आर्डिनो में आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, Arduino droid में दो ऑप्शन आप लोगों को मिल रहा है। तो इसके लिए आप लोगों को मार्केट में दो बोर्ड अवेलेबल है बेसिकली। तो आप लोग अपने बोर्ड पर अगर पीछे लिखा हुआ होगा, आ, बहुत सारा बोर्ड अलग-अलग वेंडर्स बनाते हैं, तो उसके ऊपर नहीं जाना। आप लोगों को अगर पीछे नाम लिखा हुआ है बोर्ड का तो आप लोगों को वहाँ से देखकर अपने Arduino droid में सेलेक्ट कर लेना। अगर नहीं है तो सिर्फ मार्केट में दो बोर्ड अवेलेबल है मेजोरिटी ऑफ में। तो गाइज़ इसके लिए आप लोगों को मार्केट में दो बोर्ड अवेलेबल है, एक वर्जन ज़ीरो पॉइंट नाइन और दूसरा वाला वर्जन है वर्जन वन पॉइंट ज़ीरो। तो आप लोग यहाँ पे Arduino droid में आप लोग सेटिंग में जाकर सेलेक्ट कर सकते हैं, दो ही बोर्ड अवेलेबल है मार्केट में। और अगर तीसरा बोर्ड किसी को अगर मिल जाता है इन केस अगर इन दोनों से सिलेक्शन इन दोनों ऑप्शन से प्रोग्राम नहीं हो रहा है, तो आप लोगों को तीसरा वाला अगर ऑप्शन अगर आ मिल रहा है तो आप लोग मुझे Instagram पर फॉलो करके आप लोग वहाँ मुझे डीएम करें, मैं आप लोगों का मैसेज का जवाब मैं वहाँ दूँगा। गाइस अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ई एस पी बोर्ड में आ, कुछ लोग बोल रहे हैं कि E S P eight two six six, E S P thirty two board जो है इसमें कुछ पिन काम नहीं कर रहे हैं, जैसे चार से पाँच, छः से सात पिन जिसमें आई ओ नहीं हो पा रहे हैं, यानी इनपुट आउटपुट कुछ भी नहीं हो पा रहा है। तो ये इसमें रिज़र्व पिन है। रिज़र्व पिन कहने का मतलब अभी मैं आप लोगों को डिटेल में नहीं समझा सकता, इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, उसके लिए आप लोग वेट करना। तो उसको आप छोड़ के आप लोग किसी और पिन को भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं अपने प्रोग्रामिंग में। आ, कोड में जाकर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे D thirty three, thirty two, thirty five इस टाइप का पिन है। अगर कोई काम नहीं करे तो आप लोग दूसरे पिन को भी सेलेक्ट करके वहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं। बेस इसके लिए आप लोगों को सिंपली सा आप लोग अपने कोड को खोलें, अगर कोई सा भी पिन काम नहीं कर रहा है तो वहाँ पे आप लोग देख लें कि कौन सा पिन काम नहीं कर रहा है। उसके ऑल्टरनेट में आप लोग दूसरा पिन भी आप लोग वहाँ पर दे सकते हैं, जैसे D five, D four. Example के तौर पे मान लीजिए डी फाइव काम नहीं कर रहा है तो आप लोग डी फोर दे सकते हैं या डी सिक्स भी दे सकते हैं। तो इस टाइप से आप लोग जुगाड़ लगाकर अपना काम कर सकते हैं। और कोई पिन काम नहीं कर रहा तो इसके लिए मैं आगे एक वीडियो बनाऊंगा ही, मैंने पहले ही बताया। तो गाइज़ आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।